दिल्ली स्थी तक्हिल भारती आयरोविग्यान संस्थान एम्स के 25 वर्षी एक जूनियर रेजिडेंट डॉक्टर ने शुकुरवार को एक छात्रवास की दस्वी मंजिल से छलांग लगा दी जिसके बाद उसे गंबीर हालत में उसे अस्पताल में भरती कराया गया था सूचने मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुँच गई पुलिस के मताबिक डॉक्टर का नाम अनुराग है जो की हॉस्टल के तीसरी मंजिल पर रहते थे लेकिन उन्होंने दस्वी मंजिल से जाकर बिल्डिंग से नीचे छलांग लगा दी जिससे उनको काफी चोटे आई ह और गंबी हालत में एम्स में ही भरतिकर आगया है लेकिन जान नहीं बचा सकी जानकारी के मताबिक डॉक्टर डिप्रेशन के शिकार था और अपनी मा के साथ रहता था शाम करीब पांच बजे वो हॉस्टल के बिल्डिंग से कूद गए पुलिस ने बताया कि डॉक्टर का गैलेडी से वो छलांग लगा दिये अच्छा और यहां जो गार था बैक गेट में जिसके ड्यूटी थी वो गारी का नंबर नोट कर रहा था तो जब आवाज आई गिरने का तो वो दोर के आया कि इंदर आवाज तो देखा कि एक आदमी गिरा परा है और बाद में हम जब लगा तक भी है कि इस पूरे मामले पर केंदरिय स्वास्ते मंत्री हर्शवर्दन ने भी टूइट करते हुए काहा कि एमस दिल्ली में जूनियर रेजिडेंट युआ और सबसे प्रतिवाशाली डॉक्टर अनुराग कुमार की दर्दनाक मोत के बारे में सुनकर हैरान और व्यतित हूँ वो पिछले कुछ समय से गंबीर अवसात का इलाज करा रहा था और उन्होंने खुद की जान ले ली उनके परिवार उनके सयोगियों के प्रती सम्वेदनाय पर कट करता हूँ गौर तलब की कुछ दिन पहले ही एमस के ट्रॉमा सेंटर में एक जर्रलिस्ट ने भी चौथी मंजिल से कूत कर जान दे दी थी इसके बाद स्वास्त्यमंद्री ने जांच के लिए हाई लेवल कमीटी भी कढ़ित की थी एमस ने बयान में बताया था कि जर्रलिस्ट का टेस्ट करोना पॉजिटिव आया था वो ट्रॉमा सेंटर की पहली मंजिल पर भरती थे लेकिन चौतिर मंजिल पर जाकर उन्होंने चलांग लगा दी